राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक १४अक्टूबर का विचार। अमृतस्य पुत्रा वयम्। हमारे पूर्वजों का विश्वास था कि संपूर्ण संसार में यही एक ऐसा पवित्रतम देश है जहाँ छोटा सा सत्कर्म भी सैकड़ों हजारों गुना अधिक लाभदायी होता है। स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि यदि पृथ्वी पर कोई ऐसी भूमि है जिसे मंगलदायिनी पुण्यभूमि कहा जा सकता है, जहाँ ईश्वर की ओर अग्रसर होने वाली प्रत्येक आत्मा को अपना अंतिम आश्रय स्थल प्राप्त करने के लिए आना ही पड़ता है, तो वह भारत है। निसंशय रूप से ईश्वरानुभूति हेतु निर्धारित यही देश है। यह भावनाओं का उद्रेक मात्र नहीं, वरन हमारा अटल विश्वास है। कुछ वर्षों पूर्व हमारे वृत्तपत्रों ने एक जर्मन की गाथा प्रकाशित की थी, जो आध्यात्मिक अभिलाषी के रूप में हमारे देश में आया था। उसने संन्यास ग्रहण किया और एक परिव्राजक की भांति उग्र तपस्या की, किंतु कुछ दीर्घकाल की तपस्या के पश्चात भी वह ईश्वर का साक्षात्कार नहीं कर सका। आत्मनिरीक्षण के द्वारा उसे विश्वास हुआ कि उसका शरीर जो पश्चिम की तमोगुणी जलवायु में उत्पन्न और पोषित हुआ है, ईश्वराना ईश्वरानुभूति के लिए अनुपयुक्त है। अतः वह हरिद्वार गया और अपना शरीर पवित्र गंगा को अर्पण कर दिया। वह एक छोटा सा पत्र छोड़ गया जिसमें लिखा था, मैं स्वयं अपने शरीर को त्याग रहा हूँ। उस मंगलमय की कृपा से गंगा के पावन जल में अपने शरीर को अर्पित करने से मुझे भारत में पुनर्जन्म का सौभाग्य प्राप्त हो और उस नवीन निर्मल शरीर से मैं ईश्वर का साक्षात्कार करने योग्य हो जाऊं। यदि हम संसार के अन्य विविध पंथों और संप्रदायों के संस्थापकों के जीवन चरित्रों का अध्ययन करते हैं, तो हम अपनी मातृभूमि के इस विशिष्ट स्वरूप के विषय में इसी निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। महान संत ईसा के संबंध में भी ऐसा कहीं कोई उल्लेख नहीं है कि उन्होंने वास्तविक रूप से ईश्वर के दर्शन किए।
उन्हें केवल देवदूत ही मिले तथा एक बार शैतान मिला। जब उन्हें क्रॉस पर टांगा गया था, तब तो उन्हें कुछ काल के लिए ईश्वर की दया के संबंध में भी संदेह उत्पन्न हो गया था, जिसके कारण उन्हें अतीव वेदना हुई। उनका यह उद्गार निकल पड़ा, हे मेरे ईश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? इस्लाम का संस्थापक भी शक्ति संपन्न व्यक्ति था। वह उन लोगों को संगठित कर सका जो भेद, विरोध एवं पक्ष प्रतिपक्ष की कलह के कारण छिन्न विच्छिन्न थे। उसने उनमें प्रगति की आकांक्षा को जागृत किया तथा साम्राज्य निर्माण करने की शक्ति का उनमें संगठन किया। किंतु वह भी केवल जेब्राइल से मिला और उसने अनुभव किया तथा तथा कुछ दिव्य ध्वनियों का श्रवण किया। उन्होंने ईश्वर के प्रत्यक्ष दर्शन नहीं किए। यह वरदान तो केवल इसी भूमि के पुत्रों के लिए है कि वे ईश्वर को उसकी संपूर्ण आभा के साथ साक्षात करे तथा अनुभव करे। एक समय था जब अन्य जातियाँ पर्वत कंदराओं और वनों के बाहर नहीं निकल पाई थी। तब वैदिक ऋषियों ने मानव को अमृत पुत्र के नाम से संबोधित किया। शूरा वयम धीरा वयम वीरा वयम सुतराम। शूरा वयम धीरा वयम वीरा वयम सुतराम। गुणशालिनो बलशालिनो जयगामिनो नितराम। गुणशालिनो बलशालिनो जयगामिनो नितराम। भारत माता की जय। वंदे मातरम।